दावे पूरे होते हुए दिख रहे हैं दिल्ली सरकार के।
कोई इनका कोई दावा, ये एक्चुअली काम करने आए ही नहीं ना, ये सिर्फ और सिर्फ अराजकता फैलाने, झूठ बोलने आए हैं। अभी पंजाब में चुनाव जीते फ्री की बात करके, अगले दिन मुख्यमंत्री को भेज दिया भगवंत मान जी को कि जाओ मोदी जी से पैसे मांग के लाओ। हाँ, हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं, क्यों ना करें। मोहल्ला क्लिनिक जो है बीमारी का अड्डा बन चुके हैं।
नमस्कार, मैं हूं आशीष दुबे और आप देख रहे हैं the news 15। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं Pandav Nagar में। यहाँ के पार्षद Govind Agrawal से जानते हैं कि आखिर एमसीडी में इस बार किसका सिक्का चलने वाला है और किस पर जनता एतबार जताने वाली है। Govind Agrawal जी, तीनों नगर निगम एक कर दिए हैं केंद्र सरकार ने।
जी जी।
आम आदमी पार्टी इसके सख्त खिलाफ जा रही है, कह रही है तो राजनीति कर रहे हैं, हार से डर के भाग रही है BJP, इसलिए ऐसे कर रही है।
देखिए, Kejriwal जी या आम आदमी पार्टी को तो बोलने का काम है, उनको आज वो अपने कर्मों को नहीं देख रहे कि पिछले 7-8 साल से एमसीडी के सारे ड्यूज को, सारी जो एमसीडी के फंड को रोक करके दिल्ली के विकास को उन्होंने रोका, दिल्ली के एमसीडी के कर्मचारियों को उन्होंने लगातार तंग किया है। आज भी 3-4 महीने की तनख्वाहें एमसीडी कर्मचारियों की बाकी हैं और सारे विकास के काम जो हमारा निगम पार्षदों का फंड होता था, प्लान फंड होता था, जिससे हम विकास कार्य करा पाते थे, वो सारा उन्होंने रोका हुआ है। अब एक बात और बताऊं आपको कि Kejriwal जी ने एक बार भी कभी ये नहीं कहा कि तीनों को एक क्यों किया जा रहा है। उनका जैसे प्रोपेगेंडा का स्टाइल है कि दिल्ली से BJP चुनाव से भाग रही है।
उनका साहब कहना है कि BJP चुनाव से डर गई, इसलिए तीनों नगर निगम को एक कर दिया कि तो हार लगे तो एक ही जगह से ही हारे भाई।
नहीं, ये हारने की बात नहीं है। वो BJP पूरी देश पे शासन करती है और लोगों के प्यार से और वोट से शासन करती है। Kejriwal जी की तरह एडवर्टाइजमेंट से और झूठ बोल के शासन नहीं करती है।
Kejriwal जी कहते हैं हमने मोदी जी से सीखा भाई है इस तरीके से प्रचार करना।
नहीं, मोदी जी से अगर वो 1% भी सीख लेंगे तो वो समाज की सेवा, राष्ट्र की सेवा करनी सीख जाएंगे और तुष्टिकरण की और बाकी एडवर्टाइजमेंट की राजनीति बंद कर देंगे जिस दिन वो मोदी जी से सीखने लगेंगे।
Kejriwal जी का कहना है कि अगर एमसीडी में BJP जीत गई तो वो राजनीति छोड़ देंगे।
नहीं, वो तो बच्चों की कसम पहले भी खाते रहे, पहले भी हम बंगला नहीं लेंगे, कोठी नहीं लेंगे, कार नहीं लेंगे, तो उन पे दिल्ली की और देश की जनता कोई विश्वास नहीं करती है। वो शुरू से झूठे हैं और वो बार बार झूठे साबित हुए हैं। वो आरोप लगाते हैं, बाद में कोर्ट में जाके माफ़ी मांग लेते हैं। उनका कोई ईमान धर्म नहीं है।
वो बोलते हैं कि मतलब कोई भी समस्या होगी, वार्ड की समस्या होगी, निगम की समस्या होगी, तो बोलते हैं कि एमसीडी में तो BJP वाले हैं भैया, हम कुछ कर ही नहीं सकते।
नहीं तो हम उनको, वो दिल्ली में भी कहाँ कुछ करते हैं, एमसीडी में भी BJP वाले हैं। हम तो आज भी काम कर रहे हैं और अगर हम निगम भंग भी हो जाएगा और हम जिम्मेदारी पर नहीं भी रहेंगे तब भी अगले चुनाव तक जो भी लोग आएंगे तब तक हम कोई अपनी जनता को थोड़ी अकेला छोड़ देंगे। जो भी ये काम होगा वो हम करते रहेंगे रात दिन।
आप कह रहे हो कि जो फंडिंग है दिल्ली सरकार की तरफ से रोक दी गई, जिस तरीके से एमसीडी में व्यवस्थाओं की मार इस वजह से फैली। अब वो कहते हैं कि BJP की मनसाई नहीं है काम करने की, तो इस राजनीति में आम जनता पिस रही है।
देखिए, राजनीति में कोई जनता नहीं पिस रही है। एक सीधा सा आकलन है कि हमारा भी आकलन होता है, उनका भी आकलन होता है। जो सर्वे होते हैं एमसीडी में, जो भी BJP के निगम पार्षद हैं उनका सर्वे देख लीजिए, जो आम आदमी पार्टी के निगम पार्षद हैं उनका सर्वे देख लीजिए।
हर जगह निगम पार्षद भी जहाँ भी आम आदमी पार्टी के हैं, उन वार्डों की दुर्दशा देख लीजिए। सर्वे में उनका इतना मतलब ट्रैक रिकॉर्ड इतना ख़राब है, 5 साल उनकी जनता उतने परेशान है उनके वार्डों से, और BJP के निगम पार्षदों का अव्वल दर्जे का काम है अपने अपने वार्डों में।
अब जैसे MCD चुनाव आने वाले हैं, ठीक है, तैयारियां पूरी चल रही हैं, तो इस बार आपको पूरी उम्मीद है कि कमल फिर से खिल जाएगा?
बिल्कुल खिलेगा, पहले से ज़्यादा बहुमत से खिलेगा। दिल्ली की जनता को भी ये समझ में आ गई है कि असली कांटा कहाँ फंसा हुआ था।
जनता मतलब फ्री बिजली फ्री पानी के बारे में नहीं फंसेगी।
नहीं, फ्री बिजली फ्री पानी का जो उनका लॉलीपॉप
अब उससे एक कदम आगे और निकल गए हैं सर, वो अब दारू भी फ्री करी है।
नहीं, दारू कोई फ्री नहीं है। दारू से तो उन्होंने दारू के जो माफियाओं को, कुछ कंपनियों को ठेके दिए थे, 10,000 करोड़ रुपया जो उन्होंने इकट्ठा किया था वो 5 स्टेट में चुनावों में वो बर्बाद कर चुके हैं। फ्री की लॉलीपॉप वहाँ भी दी थी। अभी पंजाब में चुनाव जीते फ्री की बात करके, अगले दिन मुख्यमंत्री को भेज दिया भगवंत मान जी को कि जाओ मोदी जी से पैसे मांग के लाओ। मतलब उनका कोई स्टैंड नहीं है। देश की जनता वो उनके रंग को, उनके कर्मों को पहचान गई है, देख रही है, तो उनका कोई साथ देने वाला नहीं है। वो सिर्फ वो मतलब लकड़ी की हांडी चढ़ चुकी है, अब बार बार नहीं चढ़ेगी वो।
अब वो कह रहे हैं कि BJP तो राष्ट्रवाद के मुद्दे पे करती है और फिर लोगों को बंटवा देती है, आपस में धर्म का मुद्दा उछाल देती है,
हाँ, तो BJP राष्ट्रवाद करती है, सभी को राष्ट्रवाद का करना चाहिए। जो इस देश का रहता है, देश का खाता है, उसको देश की बात करनी चाहिए। पूरी दुनिया में सब देश अपने, कौन सा धर्म का मसला नहीं तो हम क्या उनकी तरह कश्मीरी पंडितों को अकेला छोड़ के कश्मीरियों को गाली दें?
धर्म के मसले पे लड़ाई कराने का काम करती है BJP, RSS की विचारधारा उठा देती है।
वो मतलब हाँ, हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं, क्यों ना करें।
अभी मोहल्ला क्लिनिक के लिए Kejriwal साहब और जो मतलब आम आदमी पार्टी है पीठ थपथपाती नजर आती है। आप मोहल्ला क्लिनिक
मोहल्ला क्लिनिक जो है बीमारी का अड्डा बन चुके हैं। बजाय कहाँ थे मोहल्ला क्लिनिक जब दिल्ली में लोग रोजाना कोरोना से मर रहे थे। अभी कल माननीय अमित शाह जी का बयान है पार्लियामेंट में, ऑफिशियल बयान, कि जब वो दिल्ली में लोगों को मर रहे थे, बेड नहीं मिल रहे थे, साधन नहीं मिल रहे थे, और Kejriwal जी ने माननीय गृह मंत्री जी के साथ अस्पतालों के दौरे पर जाने तक के लिए मना कर दिया था। ये इनकी संवेदनहीनता है Kejriwal जी की। और जहाँ तक मोहल्ला क्लिनिक की बात है, वहाँ कहीं आपको जानवर सोते हुए मिलेंगे, कहीं वहाँ नशेड़ी पड़े हुए मिलेंगे। मोहल्ला क्लिनिक का योगदान क्या है दिल्ली की जनता को स्वास्थ्य सुविधा देने में, ये आप बता दीजिए।
और ये CCTV लगवाने की बात करी थी महिला सुरक्षा को लेकर, आपको वो दावे पूरे होते हुए दिख रहे हैं दिल्ली सरकार के?
कोई इनका कोई दावा, ये एक्चुअली काम करने आए ही नहीं ना, ये सिर्फ और सिर्फ अराजकता फैलाने, झूठ बोलने आए हैं। इनका कोई एजेंडा ही नहीं है विकास का काम करना।
सोची इनके अराजक है।
इनकी सोच ही बिल्कुल अराजक है, इनको कोई काम करना ही नहीं है, नियत ही नहीं करने की इनकी।
तो MCD में कमल खिलेगा, फिर से BJP आएगी,
MCD में कमल खिलेगा, देश में जहाँ भी जरूरत होगी कमल खिलेगा, जहाँ भी इलेक्शन होंगे कमल खिलेगा।
जनता का आप पे विश्वास है।
देश की जनता मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी में विश्वास करती है। उसको पता है कि यही लोग हैं जो समाज का, देश का विकास कर सकते हैं, देश को आगे बढ़ा सकते हैं।
ये थे Govind Agrawal जी, Pandav Nagar के पार्षद जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि BJP पर जनता का विश्वास है और इसका ये बानगी आपको MCD चुनाव में भी देखने को मिलेगी और फिर से कमल खिलेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए देखते रहिए the news 15।